मुझको हुई ना खबर, चोरी चोरी छुप छुप कर।
गोरा रंग, मासूम चेहरा और नीली आंखें।
फूलों सा चेहरा तेरा, कलियों सी मुस्कान है।
नब्बे के दशक की एक एक्ट्रेस जिसने अपने दमदार अभिनय, शानदार डांस और बेहतरीन कॉमेडी से उस दौर की टॉप की हीरोइनों के बीच जगह बनाई। देश भर के लाखों नौजवान जिसकी खूबसूरती, हॉट और सेक्सी लुक के दीवाने थे और उसकी एक झलक पाने को बेताब रहते थे।
सेक्सी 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 मुझे लोग बोले, हाय सेक्सी हेलो सेक्सी क्यों बोले।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस एक्ट्रेस ने अपने खानदान की वर्षों से चली आ रही परंपरा को तोड़कर फिल्मों में एंट्री की थी और अपने ही परिवार के निशाने पर आ गई थी।
अच्छा, तो अब मैं आपके लिए बोझ बन गई हूँ। मुझे कबूलने से शर्म आती है आपको। कई लोगों को ये नहीं पता चल जाए कि आपकी छोटी रानी एक मुसलमान खानदान से है।
तुम्हें हो क्या गया है सुबी?
क्या आपको पता है कि फिल्म इंडस्ट्री के सबसे रिप्यूटेड बच्चन परिवार में सगाई होने के बावजूद ये बच्चन परिवार की बहू नहीं बन सकी और रिश्ते में खटास आ गई थी।
मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या नहीं किया, अपनी जिंदगी का रुख बदल दिया। एक लड़की जब अपना सब कुछ छोड़ के एक आदमी के साथ बन जाती है तो वो कितने अरमान, कितने विश्वास के साथ अपना रिश्ता निभाती है। सात फेरों के हर फेरे में लिए हुए।
और क्या आप यकीन करेंगे कि जिससे इनकी शादी हुई उसी पर इन्होंने शादी की पहली ही रात अपने दोस्तों के बीच इन्हें बेचने का आरोप लगाया और बाद में जब दोनों अलग हुए तो ये मामला कोर्ट तक गया था।
वाह, तुमने तो बेशर्मी की सारे हदें ही पार कर दिए। कितनी सफाई से तुमने बस्ती वालों के सामने मुझे कलंकनी और बच्चालन साबित कर दिया।
तो कौन थी ये अदाकारा और क्यों इतनी अजीब रही इनकी पर्सनल लाइफ, बताएंगे और भी बहुत कुछ। आप बने रहिए हमारे साथ।
तू धरती पे चाहे जहां भी रहेगा, तुझे तेरी खुशबू से पहचान।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त और होस्ट Shweta Jaya और आप देख रहे हैं WoPuraneDin. दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं नब्बे के दौर की बेहद खूबसूरत एक्ट्रेस karishma kapoor की।
हवा कह रही है, घटा कह रही है, हंसी ये नजारा है। दिल ही ये समझेगा, दिल ही ये जाने।
बॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री karishma kapoor किसी पहचान की मोहताज नहीं है। करिश्मा ने अपने समय के सभी दिग्गज स्टार्स के साथ काम किया और कई सुपरहिट फिल्में दी। इनके अभिनय के तो सभी कायल थे ही, इनकी खूबसूरती और ग्लैमरस अंदाज के भी काफी चर्चे रहे।
प्यार दिलों का मेला है, फिर कोई क्यों अकेला है।
पर्दे पर जहां karishma kapoor ने बड़ी सफलता हासिल की, वहीं दूसरी तरफ इनकी निजी जिंदगी काफी विवादों में रही। अपनी फिल्मों के अलावा karishma kapoor अपनी शादी और अफेयर्स को लेकर भी काफी चर्चा में रहीं। तो चलिए आज आपको करिश्मा की जिंदगी के उन पहलुओं से रूबरू कराते हैं जिन्हें जानने के बाद आप चौंक जाएंगे। karishma kapoor का जन्म 25 जून 1974 को मायानगरी मुंबई में बॉलीवुड के प्रसिद्ध कपूर खानदान में हुआ था। इनके पिता का नाम रणधीर कपूर और मां का नाम बबीता था। इनकी एक छोटी बहन भी पैदा हुई जिनका नाम करीना रखा गया। करिश्मा का निकनेम रखा गया लोलो। इनके माता-पिता भी बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक्टर रहे। हालांकि ये तो आप जानते ही होंगे कि करिश्मा के परदादा पृथ्वीराज कपूर और दादा राज कपूर का नाम बॉलीवुड की महान शख्सियतों में गिना जाता है। तो वहीं इनके दोनों चाचा ऋषि कपूर और राजीव कपूर भी अभिनेता रहे। एक फिल्मी परिवार से ताल्लुक होने के कारण करिश्मा बचपन से ही अभिनेत्री बनना चाहती थीं। श्रीदेवी और माधुरी दीक्षित की फिल्में देखकर करिश्मा को भी हीरोइन बनने का भूत सवार हो गया था। करिश्मा को एक्टिंग का इतना शौक था कि ये अपने माता-पिता के साथ सभी अवार्ड फंक्शन में जाया करती थीं और अपने पिता के साथ फिल्म के सेट पर भी मौजूद रहती थीं। लेकिन कपूर खानदान की परंपरा के अनुसार इनके पिता रणधीर नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी अभिनेत्री बने, बल्कि वो चाहते थे कि बेटी पारंपरिक तरीकों का पालन करते हुए अपना घर संभाले। जबकि इनकी मां बबीता अपनी बेटियों को एक्ट्रेस बनाना चाहती थी। इसके पीछे कई वजह थी। एक तो ये कि परंपरा का पालन करते हुए बबीता ने अपना करियर तो कुर्बान कर दिया था, लेकिन फिर उन्हें भारी आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा था, क्योंकि करिश्मा के पिता एक तो शराब में डूबे रहते थे, ऊपर से बाद में उन्हें फिल्मों में भी काम मिलना बंद हो गया था। जाहिर है बबीता नहीं चाहती थी कि उनकी बेटियों को उनकी तरह एक एक पैसे का मोहताज होना पड़े। इस वजह से रणधीर का उनकी पत्नी बबीता से इतना झगड़ा शुरू हो गया कि करिश्मा की मां ने अपने पति को छोड़ दिया और दोनों बेटियों को लेकर अलग रहने लगी। मां ने रियल एस्टेट में कुछ छोटे मोटे काम करने शुरू किए और किसी तरह करिश्मा करीना को पालने लगी। बताते हैं कि 19 साल तक वो अपने पति से बिना तलाक लिए अलग रहती रहीं। इस दौरान करिश्मा की परवरिश मुफलिसी में होती रही। करिश्मा की शुरुआती पढ़ाई मुंबई के कैथेड्रल और जॉन कैनन स्कूल में हुई। इसके बाद इन्होंने आगे की पढ़ाई के लिए मुंबई के सोफिया कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन मां के पास पैसे ना होने की वजह से इन्हें अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी। एक स्टार किड होने के बावजूद इनका बचपन इतना आसान नहीं रहा जितना कि लोग सोचते हैं।
फिर मां ने बेटी के करियर के लिए कोशिशें शुरू कर दी और आखिरकार इन्हें कामयाबी भी मिल गई। बिना किसी गॉडफादर के बॉलीवुड में अपनी शुरुआत करने वाली करिश्मा की पहली फिल्म आई प्रेम कैदी, जो साल 1991 में रिलीज हुई और सफल भी रही। इस फिल्म में इनके अपोजिट साउथ के एक्टर हरीश कुमार थे।
मैंने प्रेम किया जब से, सब भूल गई तब से, तेरी पल।
इसके बाद इनके काम को बॉलीवुड में नोटिस किया गया और इनकी लगातार 5 फिल्में आईं। पुलिस अधिकारी, जागृति, निश्चय, सपने साजन के और दीदार। हालांकि इनमें से ज्यादातर फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रहीं। karishma kapoor ने एक बार अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि फिल्में फ्लॉप होने के बाद ये रात रात भर रोती रहती थीं और मां हिम्मत न हारने के लिए समझाती रहती थीं। मेहनत रंग लाई और साल 1992 में अजय देवगन के साथ आई इनकी action drama film Jigar super duper hit रही और इस फिल्म ने उस साल कमाई के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए।
तुझको बाहों में भर लिया हमने, ये फैसला कर लिया एक दूजे के।
फिर तो करिश्मा का करिश्मा चल पड़ा। साल 1993 में इनकी 5 फिल्में और रिलीज हुईं, जिसमें अनाड़ी और मुकाबला ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया और अनाड़ी फिल्म तो इस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई।
प्यार में दिल दे दिया मैंने तुझको दिल जानी।
साल 1994 में इनकी 9 फिल्में रिलीज हुईं, जिसमें से राजा बाबू, खुददार, अंदाज अपना अपना, सुहाग और गोपी किशन हिट रहीं।
तुम क्या समझते हो मुझे इस बात का कोई दुख नहीं है? ये देखो।
जहर?
हाँ, मैंने फैसला कर लिया था कि मैं तुम्हारे बाबूजी के पास जाऊंगी और कहूंगी कि आप अपनी पत्नी और बेटे को वापस बुला लीजिए।
फिल्म राजा बाबू में गोविंदा के साथ दर्शकों ने इनकी जोड़ी को खूब पसंद किया और फिर साल 1995 में डेविड धवन ने अपनी फिल्म कूली नंबर 1 में इस जोड़ी को रिपीट किया और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई।
तेरे प्यार में दिल दीवाना है, तेरे प्यार में दिल दीवाना, पागल है इस पागल को मुश्किल बड़ा समझाना।
साल 1996 में आई इनकी रोमांटिक ब्लॉकबस्टर फिल्म राजा हिंदुस्तानी, जिसमें आरती सहगल की भूमिका निभाने के बाद इन्हें इतनी लोकप्रियता मिली कि इन्होंने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
तू है पागल, तू है जोकर, तू है दिलबर जानी, सबसे प्यारा मैं।
इसके बाद तो करिश्मा ने एक के बाद एक दर्जनों हिट रोमांटिक और कॉमेडी फिल्में दी और सबको अपना दीवाना बना दिया। इनमें दिल तो पागल है, हीरो नंबर 1, बीवी नंबर 1, हम साथ साथ हैं आदि फिल्में शामिल हैं।
तेरा मन सुन जरा सुन क्या कहती है।
इसके साथ ही इन्होंने फिजा, जुबैदा और शक्ति द पावर जैसी लीक से हटकर शानदार फिल्मों में भी अपने अभिनय का लोहा मनवाया।
मैं इन पाबंदियों से तंग आ चुकी हूँ। ये नहीं करना, वो नहीं करना। I am sick and tired of it all. आज से जो मेरी जी में आएगा मैं वही करूंगी।
अपनी गलती कबूल करने में क्या हर्ज है?
मुझे यहाँ कैद होकर नहीं रहना।
करिश्मा ने उस दौर के सभी दिग्गज अभिनेताओं के साथ काम किया, जिनमें गोविंदा, सलमान खान, शाहरुख खान, अनिल कपूर, मनोज बाजपेयी आदि शामिल रहे। बाद के सालों में अपने सेकंड इनिंग में भी करिश्मा एक्टिव रहीं और छोटे पर्दे के कई शोज में जज की भूमिका में नजर आईं, जिनमें आजा माही वे, नच बलिए, इंडियन प्रिंसेस आदि काफी फेमस शोज शामिल हैं।
रात और ये दूरी, तेरा मिलना है जरूरी के दिल मेरा।
अपनी सेकंड इनिंग में इन्होंने साल 2012 में एक बार फिर बड़े पर्दे पर फिल्म डेंजरस इश्क से वापसी करने की कोशिश की, लेकिन ये फिल्म दर्शकों को ज्यादा पसंद नहीं आई। तो साथ ही करिश्मा कुछ मूवीज में गेस्ट अपीयरेंस में भी दिखाई देती रहीं। बात करें इन्हें मिले अवार्ड्स की, तो करिश्मा को साल 1997 में आई फिल्म राजा हिंदुस्तानी और साल 2001 में आई फिल्म फिजा के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड मिला। तो साल 1998 में आई फिल्म दिल तो पागल है के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड और साल 2002 में आई फिल्म जुबैदा के लिए best actress critics Filmfare award से सम्मानित किया गया। दोस्तों चलिए अब बात करते हैं इनकी पर्सनल लाइफ की। तो जानकार बताते हैं कि करिश्मा की जिंदगी में सबसे पहले दस्तक दी थी एक्टर अजय देवगन ने। फिल्म जिगर की शूटिंग के दौरान दोनों काफी अच्छे दोस्त बन गए और एक दूसरे के करीब आ गए। दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे, लेकिन कुछ समय बाद इन्हें पता चला कि अजय इनके साथ साथ एक्ट्रेस रवीना टंडन को भी डेट कर रहे थे, तो इनका रिश्ता टूट गया और दोनों अलग हो गए। हालांकि इन खबरों में कितनी सच्चाई थी कहना मुश्किल है। हालांकि करिश्मा ने हमेशा कहा कि अजय उनके सिर्फ अच्छे दोस्त थे, लेकिन जानकार बताते हैं कि अजय देवगन की वजह से करिश्मा और रवीना एक दूसरे की दुश्मन तक बन गई थीं।
ओ मेरे दिल को करार आ जाए, तू जो हंस।
खैर, अब बात करते हैं इनकी जिंदगी में प्यार लेकर आए दूसरे शख्स की, जो कि थे गोविंदा। दरअसल 90 के दशक में करिश्मा और गोविंदा की जोड़ी को दर्शकों ने खूब पसंद किया था। तब दोनों का करियर उफान पर था और दोनों एक दूसरे के साथ खूब फिल्में कर रहे थे। तब ऐसी खबरें सामने आईं कि दोनों का अफेयर चल रहा है, मगर बाद में गोविंदा के शादीशुदा होने के कारण दोनों ने एक दूसरे से दूरी बना ली और इस रिश्ते का भी अंत हो गया।
तुम तो धोखेबाज हो, करके भूल जाते हो।
इसके बाद करिश्मा की जिंदगी में एंट्री हुई अभिषेक बच्चन की। साल 1997 में अभिषेक की बहन श्वेता की शादी में इन दोनों की मुलाकात हुई। तब तक करिश्मा स्टार बन चुकी थीं, तो वहीं अभिषेक ने अपना करियर भी शुरू नहीं किया था। हालांकि दोनों को अपने इस रिश्ते को छुपा कर रखना आसान नहीं था और इन्हें साथ में स्पॉट किया जाने लगा। पांच साल डेट करने के बाद 2002 में दोनों ने परिवार की सहमति से एक दूसरे से सगाई कर ली, लेकिन अफसोस केवल चार महीने के बाद ही दोनों परिवारों ने अचानक ये सगाई तोड़ दी और कभी भी इसका कारण नहीं बताया। जानकार बताते हैं कि करिश्मा की मां बबीता ने इस सगाई को तोड़ा था क्योंकि करिश्मा उस समय एक स्टार थीं और अभिषेक के करियर का कोई भरोसा नहीं था। तब अमिताभ बच्चन की प्रोडक्शन कंपनी ABCL भी डूब गई थी और उनकी आर्थिक हालत भी ठीक नहीं थी। ऐसे में जाहिर है कि बुरे आर्थिक हालात झेल चुकी कोई भी मां ऐसे परिवार में अपनी बेटी का रिश्ता नहीं करना चाहेगी।
प्यार है तुम्हारे, दिलदार है तुम्हारे, हमसे मिला।
जानकार बताते हैं कि करिश्मा इस रिश्ते के टूटने के बाद बुरी तरह से टूट गई थी और फिर अपनी मां द्वारा मजबूर किए जाने के कारण उन्होंने एक ऐसे शख्स से शादी रचाई जिससे उन्हें न तो प्यार था और न ही उसे ठीक से जानती थी। ये एक अजनबी अमीर बिजनेसमैन थे संजय कपूर। संजय की ये दूसरी शादी थी। वो दो साल पहले प्रसिद्ध डिजाइनर नंदिता मेहतानी से शादी कर चुके थे और दोनों के डिवोर्स के 10 दिन बाद ही करिश्मा की मां ने उनसे अपनी बेटी की शादी की घोषणा कर दी। 29 सितंबर 2003 को करिश्मा और संजय की शादी हो गई। इस कपल के आगे दो बच्चे हुए, बेटी समायरा और बेटा कियान। लेकिन तब अचानक करिश्मा के चाहने वालों को झटका लगा जब इन्होंने साल 2014 में डिवोर्स की पिटीशन फाइल कर दी और साल 2016 में दोनों अलग हो गए। दोनों बच्चों की कस्टडी करिश्मा के पास रही। चलिए अब जानते हैं कि इस शादी के टूटने की वजह क्या रही। तो एक इंटरव्यू में करिश्मा ने बताया कि संजय और उनकी मां इन्हें मारते पीटते थे और ये व्यवहार इनकी शादी के तुरंत बाद ही शुरू हो गया था। इंटरव्यू में इन्होंने एक ऐसी बात भी बताई जिसे सुनकर हर कोई हैरान रह गया। करिश्मा ने अपने हनीमून के बारे में बताया कि संजय ने हनीमून के दौरान ही इन्हें अपने दोस्तों के साथ सोने को मजबूर किया, यहां तक कि अपने दोस्तों के बीच इनकी बोली लगवाई और इनके मना करने पर इनके साथ मारपीट की।
करिश्मा ने यह भी बताया कि संजय अपनी पहली पत्नी से अलग होने के बाद भी उनके साथ रिलेशन में थे और करिश्मा के विरोध करने पर इनके साथ मारपीट शुरू कर देते थे। करिश्मा ने बताया कि संजय इन्हें अपने दोस्तों और करीबियों के बीच एक ट्रॉफी की तरह पेश करते थे। करिश्मा ये सब अपनी मां और बच्चों के लिए सालों बर्दाश्त करती रहीं और आखिरकार इन्होंने अलग होने का कड़ा फैसला लिया। हालांकि ये सारी बातें करिश्मा की तरफ से बताई गईं और इनके पति संजय का वर्जन कभी सामने नहीं आया। संजय से तलाक होने के बाद लंबे समय तक करिश्मा खामोशी का जीवन जीती रहीं और अपने बच्चों की परवरिश में बिजी रहीं। इसके कुछ साल बाद मुंबई के एक बिजनेसमैन संदीप तोशनीवाल के साथ करिश्मा के अफेयर की बात सामने आई, लेकिन ये रिश्ता भी ज्यादा लंबा नहीं चला। करिश्मा अब अपने दोनों बच्चों की परवरिश में अपनी जिंदगी बिता रही हैं और साथ ही कुछ एड फिल्मों में भी नजर आती रहती हैं। कह सकते हैं कि हिंदी सिनेमा में इनका योगदान बेहद सराहनीय रहा और जब भी बॉलीवुड की खूबसूरत, चुलबुली, जिंदा दिल और अच्छी डांसर अभिनेत्रियों की बात होगी तो इनका नाम जरूर लिया जाएगा। लेकिन अफसोस, भले ही करिश्मा का करियर बेहद शानदार रहा, लेकिन इनकी पर्सनल लाइफ काफी मुश्किलों भरी रही और इन्हें कभी भी अपना सच्चा प्यार नसीब नहीं हुआ। हम ये दुआ करेंगे कि इनकी आगे की जिंदगी खुशहाल रहे और सिनेमा की दुनिया में भी इनकी और अच्छी फिल्में हमें देखने को जरूर मिलें। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा। अगर आपके पास भी karishma kapoor से जुड़ी कोई और जानकारी हो तो वो भी हमसे शेयर करना मत भूलिएगा। इसी तरह के कुछ और रील और रियल लाइफ स्टोरीज को जानने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल Shweta Jaya Filmy Baatien को भी देख सकते हैं। तो अब दीजिए अपनी दोस्त और होस्ट Shweta Jaya को इजाजत। नमस्कार।